मेरे प्यारे देश्वास्यों, आप सभी को क्रिश्मस की शुब कामना हैं। हम इस वर्ष के अंतिम सप्ता में हैं। 2022 बस आने ही वाला है। आप सभी 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे हैं। लेकिन उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है। आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है। भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है। मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि पैनिक नह करें। हाँ, सावधान रहे, सतर्क रहे, मास्ट उसका भरपुरूपयोग करें। और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना, इन बातों को हमें भूलना नहीं है। आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है, तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्मविस्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है। हमारी इनोवेटिव स्पिरिट भी बढ़ रही है। आईसीउ और नोन आईसीउ बेट्स को मिला दें, तो नब्वे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी हैं। आज देश में तीन हजार से जादा पी ऐसे ऑक्सिजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं। चार लाख ऑक्सिजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं। राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तैयार करने में सहायता की जा रही हैं। उन्हें परियाप तो टेस्टिंग किट्स भी मुहया कराई जा रही हैं। साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाए का अब तक का अनुभव यही बताता हैं। कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकामले का बहुत बड़ा हत्यार है। और दूसरा थी आ रहा है वैक्षिनेशन। हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुए है। बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था। वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेसिस, सप्लाइ चेन, डिस्टिबुशन, ट्रेजिंग, आईटी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया। इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल 16 जनवरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था। ये देश के सभी नागरिकों का सामुहिक प्रयास और सामुहिक इच्छा शक्ती है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत्पुर्व और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है। आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैंसे 61% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है। इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैंसे लगभग 90% लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है। आज हर भारत्वासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम की द्रस्टी से महत्वपुन राज्य जैसे गोवा, उत्राखन, हिमाचल जैसे राज्यों ने शत प्रतिशत सिंगल डोज वैक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाओं में जब शत प्रतिशत वैक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोश होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिट्मेंट का और देश के सामान ने मानुवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विस्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डीने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियो कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई सुरू से ही वैज्ञानिक सिद्धान्तों वैज्ञानिक परामर्श और वैज्ञानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देश वासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही हैं लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्गता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी बैज्ञानिक सुझाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाए पहली और दूसरी डोज में कितना अंत्राल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को मर्बिलिटी किसे ग्रस्त हैं उन्हें कब वैक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्तितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए हैं भारत ने अपनी स्थिति परिस्तिति के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही हैं विश्म में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैज्ञानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वैसिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैज्ञानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभावों को देखते हुए आज कुछ निर्णे लिए गए है आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्पस का तेओहार भी है तो मुझे लगा कि इस निर्णे को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों पंदरा साल से अठारा साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वैक्सिनेशन प्रारब होगा 2022 में तीन जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता-पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स हैं हेल्ट केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन की द्रस्टी से सरकार ने निर्णे लिया है कि हेल्ट केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोज भी प्रारंब की जाए इसकी सुरुवात 2022 में 10 जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य हैं इसको ध्यान में रखते हुए कि साथ वर्से उपर की आयूके को मर्बिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर के सलहा पर वैक्सिन की प्रिकोशन डोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियो मेरा एक आगरह है कि अफ़ा भ्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देशवास्यों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबता बहुत बहुत बहुत